विल्कम बैक टो से डी मोबाइल आज मेरे पास रेडमी नोट 9 मैक्स प्रो है इसमें इंटरनेट की प्रॉब्लम है इसमें 4G कनेक्ट नहीं करता या फिर आपके फोन में नेटवर्क नहीं आ रहा तो इस वीडियो को पूरा देखिए आपके पास रेडमी का कोई भी फोन हो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं इंटरनेट की प्रॉब्लम में आफिन निटवर्क ना आना खास करके अगर आपके पास जीव का सीम है तो आप पूरा ध्यान से देखेंगे इस वीडियो को इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है अपने फोन को सबसे पहले इ जिसे मैं इंटरनेट चलाता हूं एक फर्स्ट स्लोट में सिम कार्डल इंसेट किया गया है तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है वोल्टी इसे ओन कर लेना है कुछ इस तरीके से उसके बाद आपको एकसेस पॉइंट नेम वाले ओप्सन पर क्लिक करेंगे तो आप ध्यान इहाँ पर जो ग्रीन कलर का जो अप्सं होगा उस पर रइट साइड में देखेंगे आरो का सिगनल होगा उस पर आपको क्लिक करना है कुछ इस तरीके से आप नीचे की ओर जायेंगे तो देखेंगे एपीएन प्रोटोकोल और एपीएन लृविंग प्रोटोकोल दोनों को IPvp4 by IPvp6 कर देना है कुछ इस तरीके जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं और उसके बाद more के option पर click करके save कर लेना है उसके बाद यहां से आपको back कर लेना है उसके बाद आपको click करना है type network पर और वहां पर आप देखेंगे सबसे first option LTE वहां पर आपको select कर लेना है ताकि आपका phone 4G connect करे उसके बाद आपको back करना है और नीचे की और जाएंगे तो advanced setting का एक option आपको दिखेगा simply इस पर आपको click कर लेना है और यहां पर आप ध्यान देंगे तो data roaming का जो option है उस पर आपको click करना है और यहां पर कुछ इस तरीके से click करने के बाद always पर click कर लेना है और tune on कर लेना है कुछ इस तरीके से उसके बाद यहां से आपको back करना है और चैनल पर नया है तो subscribe कीजिए वेल आइकन को दवे तक नया वीडियो लाओ तब तक पहुँच पाए इतना setting करने के बाद आप अपने phone को एक बार reboot कर लेंगे जैसे कि मैं अपने screen पर दिखा पा रहा हूं कुछ इस तरीके से वीडियो अच्छा लगे तो एक like कीजिए चलिए मिलते इसके नेक्ट वीडियो ने तब तक के लिए बाए बाए